Hello friends, welcome back to unique tadka.
आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ नोनी जूस पीने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, क्या क्या नुकसान होते हैं, नोनी जूस कौन कौन सी बीमारी को ठीक करने का काम करता है, नोनी जूस कब और कैसे पीना चाहिए, नोनी सिरप पीने से क्या फ़ायदा होता है और सबसे अच्छा नोनी जूस कौन सा है, नोनी जूस वज़न बढ़ाने में मदद करता है क्या, नोनी जूस किसे नहीं लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, नोनी जूस से संबंधित आपको ढेर सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर आपने अभी तक रश्मि's क्रिएशंस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। चलिए आइए बात कर लेते हैं सबसे पहले नोनी जूस पीने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। नोनी फल में एंटीऑक्सीडेंट्स के साथ साथ जीवाणुरोधी और एंटी फंगल गुण होते हैं जो इसे आपकी त्वचा के लिए बहुत अच्छा बनाते हैं। नोनी फ्रूट जूस पीने से न केवल आपके रक्त को डिटॉक्स करने में मदद मिलती है बल्कि ये आपके पेट के स्वास्थ्य को भी नियंत्रित रखता है। यह सब बेहतर कोशिका संरचना और चिरस्थायी सौंदर्य की ओर ले जाता है। अब बात कर लेते हैं नोनी जूस कौन सी बीमारी ठीक करता है। उच्च रक्तचाप की दवाएं नोनी के साथ परस्पर क्रिया करती हैं। नोनी रक्तचाप को कम कर सकता है। रक्तचाप को कम करने वाली दवाओं के साथ नोनी लेने से रक्तचाप बहुत कम हो जाता है। अब बात कर लेते हैं नोनी जूस कब और कैसे पीना चाहिए। अगर आप इसका सेवन सुबह खाली पेट करते हैं तो आपको पेट से संबंधित कई तरह के फ़ायदे मिलेंगे। वहीं सुबह इसका सेवन करने से शाम के मुकाबले ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा अगर आप इसे भोजन करने के बाद पीते हैं तो कोशिश करें कि खाने के एक घंटे बाद ही नोनी के जूस का सेवन करें। अब बात कर लेते हैं नोनी सिरप पीने से क्या फ़ायदा होता है। नोनी के रस में विटामिन सी और सेलेनियम पाया जाता है जो मुक्त कणों से लड़ता है और इसके हानिकारक प्रभाव से त्वचा की रक्षा करता है। साथ ही स्किन के लचीलेपन को बनाए रखता है और साथ ही इसमें एंटी एक्ने गुण पाए जाते हैं जो मुहासों से छुटकारा दिलाता है। यदि आपको त्वचा में चमक भरनी है तो नोनी का जूस सुबह ज़रूर पिएं। अब बात कर लेते हैं सबसे अच्छा नोनी जूस कौन सा है। Apollo life noni plus juice बेहतरीन स्वास्थ्य प्राप्त करने और उसे बनाए रखने के लिए बेहतरीन प्राकृतिक अमृत है। असली नोनी फल से बना और सावधानी पूर्वक यह जूस स्वास्थ्यवर्धक विटामिन, खनिज, फाइटोन्यूट्रिएंट्स का एक पावर हाउस है। अब बात कर लेते हैं क्या नोनी जूस वजन बढ़ाने में मदद करता है। नोनी जूस पाचन प्रक्रिया को सुधार करने में बेहद प्रभावी है और पेट की समस्याओं को कम करता है। ये कब्ज की समस्याओं को भी कम करता है। वजन घटाने, यह अतिरिक्त वजन कम करने में मदद करता है और आदर्श वजन शरीर के वजन को बनाए रखने में मदद करता है। अब बात कर लेते हैं क्या नोनी जूस से प्लेटलेट्स काउंट बढ़ता है।
तो फ्रेंड्स, एक अध्ययन के अनुसार नियंत्रण समूह की तुलना में परीक्षण समूह में लाल रक्त कोशिका गणना, हीमोग्लोबिन या फिर पैक्ड वॉल्यूम, औसत कोशिका आयतन, औसत कोशिका हीमोग्लोबिन, श्वेत रक्त कोशिका गणना, लिम्फोसाइट गणना, प्लेटलेट्स गणना, सोडियम आयन में वृद्धि हुई है। अब बात कर लेते हैं नोनी जूस किसे नहीं पी लेना चाहिए। नोनी में पोटेशियम की मात्रा पर्याप्त पाई जाती है। जिन लोगों को पोटेशियम का सेवन सीमित करने की आवश्यकता है उन्हें नोनी का उपयोग करने से पहले स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से परामर्श करना चाहिए। यानी कि गर्भावस्था के दौरान नोनी का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए। स्तनपान के दौरान भी नोनी का उपयोग करना सुरक्षित नहीं माना जाता है। अब बात कर लेते हैं क्या नोनी जूस डायबिटीज़ के लिए अच्छा है। नोनी के मधुमेह विरोधी तंत्र, कई सेलुलर और आणविक तंत्र एक साथ उपवास और भोजन के बाद ग्लूकोज को कम करने में योगदान करते हैं। साथ ही ग्लूकोज सहिष्णुता और इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार करते हैं। नोनी जूस से कितनी बीमारियों का इलाज किया जा सकता है? तो फ्रेंड्स, नोनी जूस से मधुमेह, उच्च रक्तचाप, दर्द, जलन, गठिया, सूजन, ट्यूमर, उम्र बढ़ने के प्रभाव, परजीवी, वायरल, जीवाणु संक्रमण के इलाज के लिए किया जा सकता है। बात कर लेते हैं नोनी जूस कितनी मात्रा में पीना चाहिए। रोजाना एक गिलास नोनी जूस का सेवन करने से स्ट्रेस हार्मोन कार्टिसोल का स्तर कम होता है और तनाव से राहत मिलती है। यही नहीं है, ब्रेन हेल्थ के लिए भी फ़ायदेमंद माना जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी जैसे कई औषधीय गुण होते हैं। ये सभी चीज़ें मस्तिष्क क्षति पर सुरक्षात्मक कार्य करती हैं। बात कर लेते हैं आयुर्वेद में नोनी क्या है। नोनी यानी कि Morinda citrifolia antioxidants, vitamin C, vitamin B three, vitamin A और आयरन से भरपूर है। नोनी जूस में antibacterial, antifungal, anti inflammatory गुण होते हैं जो सभी प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करते हैं। नोनी जूस को एक जादुई पेय कहा जाता है क्योंकि यह कई शारीरिक प्रणालियों को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। बात करें हैं क्या नोनी जूस खाली पेट ले सकते हैं। हाई कोलेस्ट्रॉल से छुटकारा पाने के लिए नोनी के जूस का सेवन कई तरह से कर सकते हैं। सुबह खाली पेट इसका सेवन शरीर के लिए ज़्यादा फायदेमंद होता है। सुबह के समय इसका सेवन करने से पेट समेत शरीर के आंतरिक अंगों की सफाई करने और बैड कोलेस्ट्रॉल को बाहर निकालने में मदद मिलती है। अब बात कर लेते हैं क्या नोनी जूस इन्फेक्शन को ठीक कर सकता है। इसका इस्तेमाल आमतौर पर कब्ज, संक्रमण, दर्द और गठिया जैसी स्वास्थ्य समस्याओं के लिए किया जाता है। आजकल नोनी का सेवन ज़्यादातर जूस के मिश्रण के रूप में किया जाता है। जूस में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और यह कई स्वास्थ्य लाभ प्रदान कर सकता है। बात कर लेते हैं नोनी जूस के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, यानी कि नुकसान के बारे में। अगर इसे ज़्यादा मात्रा में पिया जाए तो इससे कई तरह के साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। नोनी जूस के आम दुष्प्रभावों में किडनी संबंधी समस्या है। फलों के जूस में पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है, जो पहले से किडनी संबंधी समस्याओं से पीड़ित व्यक्तियों के लिए जोखिम पैदा कर सकती है। ले लेते हैं नोनी जूस कितनी मात्रा में लेना चाहिए। नोनी जूस की मात्रा इस बात पर निर्भर करती है कि आप किस लिए पी रहे हैं। अगर आप नोनी जूस को वयस्क के तौर पर दे रहे हैं तो इसे दिन में एक या दो बार तीन या चार औंस की मात्रा में पी सकते हैं। I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। Thanks for full watch.